हेलो फ्रेंद्स आपका इस वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है और आज मैं आपके लिए लेके आए हूँ सेकंड मोड्यूल अफ हिमाचल प्रदेश का अंटरफिर्स जो की जुलाई ऑगेस्ट इन सेप्टेंबर के हमने कंपाइल किये है सो लेट्स गेट स्टार्टेंड ओट्वाय सेकंड मोड्यूल अप्रिमेर इंस्टिशिन पर सेविल सर्विसेश्ट इसके अंडर जो है आपकी 38 टाइपस ऑफ प्लांट स्पीशीज है उनको यूज किया जाएगा तो ट्रीट वेस्ट वाटर और वेस्ट रिवर स्ट्रीम्स इस कॉंसेप्ट को जो है कहा जाता है फाइटो रेमिडियेशन दाट मीन्स प्लांट्स का यूज किया जाएगा जो पॉल्यूटेंट्स है आपके वाटर में सॉइल में उसे एब्सॉर्ब करने के लिए इसी स्कीम के अंडर जो है एक और चीज जो लॉ जो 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 एर्थक्वेक है उसके चांसे जादा रहते हैं इसी वजह से GPS इस मेंडेट्री नाओ जो यहां पर अर्ली वर्णिंग सिस्टम्स जो है उन्हें इंस्टॉल करने की बात की गई है कुलू में और धलॉजी में और यहां पर नैशनल डिजास्टर रिस्पॉंस फोर्स जो है इसका एक बहुत इंपॉर्टन फाक्ट रहता है तो आपको इसके बारे में पता होना आपको अचिये देजस्टर मैनेजमेंट अफ टुस्टंफाउजंग जो की हों मिनिस्ट्री पे अंडर है इसके हेड कोट对ले में है और इसके अंडर ऑजी बार्डी है इस नाशनल इस जर्शनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथारटी जो की जिसके अंडर NDRF आता है, so what they do, they make plans, policies and guidelines for the disaster management, our third topic is 14th edition of annual Sino-Indian border trade opens in Nathula, so Nathula आपका पता होना चाहिए, it is a mountain pass in Sikkim, so China के साथ हम trade 3 passes से करते है, one is Nathula in Sikkim, other is Shibkila in Himachal Pradesh and other is Lipu Lake in Uttarakhand, so यह जो आपका trade है, it is organized 4 days a week for period of 6 months, moving forward, our next topic is government opens 137 peaks for foreign mountaineers and trackers, so यहाँ पे जो important चीज है, that is कुछ peaks को अगर आपको climb करना है, तो उनके लिए आपको permission Defense Ministry or Home Ministry से लेनी पड़ती है, but now since these peaks are open, आप directly Indian Mountaineering Foundation में जाके Mountaineering Visa के लिए apply कर सकते हैं, यहाँ पे जो है ensure क्या जाता है कि Indian Adventure Tourism की जो guidelines हैं उनको follow किया जाए, but now you can directly apply for the visa, our fifth topic is a prefact, जो आपकी हिमाचल प्रदेश सिर्मौर डिस्टिक में सिम्बल बारा जो आपकी river है, वहाँ पर fresh water की एक new species है, उसे discover किया गया है, so उसका नाम है गारा सिम्बल बारनेस, so you have to keep it in mind कि सिर्मौर में सिम्बल बारा जो river है उसे, उसमें एक fresh water की species fish है, उसको discover किया गया है, our sixth topic is मुख्यमंतरी सेवा संकल्प help line, 1100 has been launched in September, so यहाँ पर जो है, यह किस चीज के लिए है, this is for the speedy, जो redressal रहता है आपका, आपके issues, problem, grievances जो है, उनके लिए, उनका जल्दी से जल्दी उनका reply किया जाएगा, उन्हें address किया जाएगा, उसके लिए 1100 जो है help line उसे launch किया गया है, moving forward, our next topic is Indian Army team summit, Mount Leo Pargill, so यहाँ पर Indian Army की जो team है, उन्हों ने एक expedition carry on किया है, Leo Pargill के उपर, और वहाँ पर उन्होंने national flag को hoist किया है, so इसके बारे में इसकी जो length है, it's 6773, यह आपकी जांस के range में आती है, इनके nordistic, और यह जो peak है, it is most challenging and technically difficult peak to scale, so इसे हमने यहाँ August 2019 में यहाँ पर expedition Indian Army ने carry किया, let's move forward, Indian state government committed to make himachal a drug free state, so यहाँ पर जो fat है, that is 1908 जो help line है, यहाँ पर आप जो drug dealers अगर आपको पता है, है, उनके बारे में आप complaint register कर सकते है, so आपको help line पता होना चाहिए, that is 1908, for what reason, drug free state, जो drugs के खिलाफ है, नशान निवारन, toll free help line, जो है, it is, so next is effort on to make himachal a natural farming state, so natural farming के बारे में अगर आपको पता है, so it's like आपको fertilizers का less and less use करना है, आपको bio pesticides, bio insecticides को adopt करना है, और जो आपको government है, वो 50% subsidy भी दी जाएगी, अगर आप cow dunk use करते हैं, for the natural farming, so यहाँ पर आपको पता है कि प्राकृतिक खेती कुशल किसान योजना भी है, जो लॉंच की गई है 2018 में, हिमाचल प्रदेश में, so that we can have chemical free fruits, vegetable and other eatable articles to the consumers. Next is Kerala, Tamil Nadu, हिमाचल and Puducherry Tops the 2019 Indian Child Well-Being Index, so जो इसमें top 3 जो states है दियार, Kerala, Tamil Nadu, हिमाचल, so यहाँ पर यह कौन देता है, यह NGOs देते हैं, World Vision India and IFMR and LED, so यहाँ पर हिमाचल ने जो score क्या है, that is 0.67, so यहाँ पर आप देख सकते हैं, that Kerala has topped and we are one of the top 3 states, जो यहाँ पर है आपके crime against children जो है, उनके basis पे से, children's survival and nutrition के basis पे से निकाला जाता है, so next is CM invites नीदरलान to invest in food processing unit, as you know, हिमाचल प्रदेश जो है, उसे fruit bowl of India कहा जाता है, and नीदर लैंड में जो है, they people have expertise, जो की less land में जादा से जादा productivity निकाल सकते हैं, so हमने उन्हें invite किया है, so that they can invest in our food processing industry, our next topic is HP Shiva project, so HP Shiva की जो full form है, वो है subtropical horticulture irrigation and value addition project, जो, so इसे fund किया जा रहा है, Asian Development Bank ने, which is a social development organization, जो Asia में poor countries है, developing countries है, उन्हें जो है, ये funds देता है, grants देता है, for specific projects, जो इसके अंडर जो है, आपको high density plantation, जो crops है, guava, pomegranate, lichy, या citrus fruit जो है, उनके लिए ये funding दे रहा है, our last topic is Himachal Pradesh Assembly, past Himachal Pradesh Freedom of Religion Bill in 2019, so, इस जो bill के अंडर है, आपका अगर कोई भी conversion of religion करता है, forcefully, it is highly criticized, और उसके लिए जो है, यहाँ पर jail terms and आपकी जो भी punishment है, वो अच्छे से define की गई है, so, basically, this bill is about the conversion by force, and through marriage, solemnizes from the sole purpose of adopting a new religion, so, this is all we have today, I hope this video was useful, thank you and have a good day.